नमस्कार, आज हम हरे मूंग के chilla बनाएँगे। इसे डोसा भी कह सकते हैं। chilla इसलिए कहेंगे क्योंकि यह फर्मेंटेड नहीं है, इसे हम तुरंत ही बनाएँगे। तो हरे मूंग को पहले हम छः सात घंटे के लिए भिगो लेंगे, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है तो दो तीन घंटा भिगोए हुए भी हरे मूंग को ले सकते हैं। यह भी सॉफ्ट हो जाता है। अब इस भिगोए हुए हरे मूंग को हम दो हरी मिर्च, थोड़ा अदरक का टुकड़ा के साथ थोड़ा पानी डालकर पीस लेंगे। अच्छा बारीक पीस लेंगे और इसमें कम पानी का ही इस्तेमाल करेंगे। जितना कम पानी डालेंगे उतना अच्छा। इसमें आप चाहें तो एक आलू को भी छीलकर रफली चॉप करके डाल सकते हैं। अब यह हमारा बैटर तैयार हो गया है। अब इस बैटर में थोड़े कुछ मसाले मिलाएँगे। इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे, दो चम्मच चावल का आटा मिलाएँगे, अच्छा मिक्स कर लेंगे। अब यह बैटर हमारा रेडी हो गया है। यह डोसे के बैटर की तरह ही होगा। इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी मिला लेंगे और इस तरह जब हम इसे कलछी से गिराएँगे तो इस तरह से यह डोसा के बैटर की तरह गिरेगा। अब हम तवा गरम कर लेंगे। तवा गरम करने के बाद इसमें थोड़ा रिफाइंड ऑयल लगा लेंगे, पानी छिड़केंगे। अब कलछी की मदद से इस घोल को एक कलछी लेकर तवे पर फैलाएँगे। इस तरह से गोल शेप में फैला लेंगे, पकने देंगे। एक दो मिनट इसे अच्छा पकने देंगे। इसको आप चाहें तो ढककर भी पका सकते हैं, ऐसे भी पका सकते हैं। इसमें थोड़ा ऑयल लगा लेंगे चारों तरफ से। अब इसका जब ऊपर से कलर थोड़ा चेंज होने लगेगा, अब इस chilla के ऊपर का कलर चेंज हो चुका है। अब इसे हम बड़े आराम से उल्टेंगे, आराम आराम से इसे अच्छा उलट देंगे और दूसरे साइड भी पकने देंगे, अच्छा पका लेंगे। इस तरह से ये दोनों साइड से पककर रेडी हो जाएगा और यह chilla हमारा बनकर रेडी हो जाएगा। इस chilla को हम निकाल लेंगे। इसी तरह से और भी हरे मूंग के chilla को हम तैयार कर लेंगे। यह chilla बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा और यह काफ़ी हेल्दी भी होगा। तो इसी तरह से यह chilla हम बना लेंगे। इसके साथ खाने के लिए हरी चटनी भी हम साउथ इंडियन तरीके से बनाएँगे। हम हरे धनिया की साउथ इंडियन चटनी बनाएँगे। साउथ इंडियन चटनी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक इंच अदरक का टुकड़ा छिलका निकालकर मिक्सर जार में ले लेंगे। दो हरी मिर्च, थोड़ा धनिया पत्ती, दो चम्मच सूखा नारियल का बुरादा ले लेंगे। इसके जगह पर आप सूखा नारियल का एक टुकड़ा भी ले सकते हैं या फिर ताज़ा नारियल भी ले सकते हैं। हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे या स्वाद के हिसाब से आप नमक डाल लें। अब इन्हें हम थोड़ा पानी डालकर पीस लेंगे। पानी एक दो चम्मच डालेंगे, अच्छा पीस लेंगे महीन। अब छौंका की तैयारी करेंगे। तो छौंका के लिए एक छोटा छौंका पैन ले लेंगे या कलछी भी ले सकते हैं। इसमें एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे।
हाफ टी स्पून सरसों के दाने तड़का लेंगे। कड़ी पत्ता थोड़ा डाल देंगे, इनको अच्छा पका लेंगे। अब चूल्हे को बंद कर देंगे। अब इस छौंका को पीसे हुए चटनी में डालेंगे, छौंका लगा लेंगे। बहुत ही टेस्टी साउथ Indian चटनी बनकर तैयार हो जाएगा। इस तरह से हमने हरी चटनी भी तैयार कर लिया है। तो इस chilla को या डोसा कह लीजिए, इसको आप इस हरी चटनी के साथ खाइए, एंजॉय कीजिए। यह बहुत ही टेस्टी लगता है और हेल्दी भी है। तो इसको बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। थैंक्स।